मस्जिद में लाउट स्पीका के इस्तिमाल को लेकर हाई कोर्ट का बड़ा फैसला सोनू निगम के लिए कहा आपको बता दे कि सोनू निगम के ट्वीट के बाद विवाद बढ़ता जा रहा है और हालत तो ये है कि सोनू निगम के उपर फत्वा भी जारी हो गया है पश्चिम बंगाल के मौलाना शाह फते हली कादरी ने सोनू निगम पर फत्वा जारी करते हुए कहा था कि जो सोनू निगम का बाल मुंदवाएगा उसे वो 10 लाख रूपे देंगे सोनु निगम ने मौलाना के इस फत्वे को चुनौती देते हुए कहा कि मैं अपने बाल मुंदवाने के लिए तैयार हूँ आप 10 लाख रूपे दीजिये अल आपको बता दे कि सोनु निगम ने बात बात पर फत्वा जारी करने वाले मौलवियों को जोरदार जवाब देते हुए अपने बाल मुंदवालिये हैं लेकिन जब मौलाना ने देखा कि सोनु निगम ने उनके फत्वे की पोल खोल दी है तो फत्वा जारी करने वाले मौलना अब इस बात को लेकर हाई कोर्ट से फैल सा आया है और ऐसा फैसला आया है जिसे सुनकर कई लोगों को जटका लगने वाला है अजान को लेकर ट्वीट करने वाले गायक सोनू निगम के लिए अच्छी खबर है विवाद में आये सोनू निगम को हाई कोर्ट ने क्लीन चित दे दी है मस्जिद में लाउड स्पीकर के इस्तिमाल को लेकर हाई कोर्ट का बड़ा फैसला सोनू निगम के लिए कहा कोर्ट ने कहा है कि मुहम्मद साहब ने जब इसलाम धर्म की स्थापना की थी तो बिजली औ और माइक्रोफोन नहीं थे। लाउड स्पीकर से अजान मुसलिम धर्म का अभिनंद नहीं है। अजान मुसलिम धर्म का अभिनंद नहीं माना जा सकता।